Hello friends, नमस्ते। स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल CookwithSushma में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Peanut Coconut Chutney. तो चलते हैं अपनी रेसिपी के इंग्रेडिएंट्स की तरफ।
ये मैंने एक कप रोस्टेड मूंगफली दाने लिए हैं, जिसे मैंने पहले ही रोस्ट कर लिया था और उसके बाद इसके छिलके को अलग कर लिया है। हाफ कप मैंने कोकोनट के छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। जब भी हम Peanut Coconut chutney बनाएंगे तो हमें एक कप मूंगफली दाने लेने हैं, हाफ कप कोकोनट लेना है। ये चने की दाल है रोस्टेड वाली, अगर आपके पास ये अवेलेबल ना हो तो आप चने की दाल को रोस्ट भी करके ले सकते हैं। ये एक प्याज लिया है मैंने मीडियम साइज का, दो हरी मिर्च और दो लहसुन के पीस लिए हैं। इन चारों चीज़ों को हम पहले स्मूथ ब्लेंड कर लेंगे और हाफ टेबल स्पून मैंने नमक लिया है। इसमें हम चारों इंग्रेडिएंट्स को डाल देंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी आप अपने अकॉर्डिंगली डाल सकते हैं, कम ज़्यादा। और हमें इसे एकदम स्मूथ ब्लेंड करना है और बीच में हम इसे स्पून से चला लेंगे। ये देखिए, चटनी एकदम स्मूथ ब्लेंड हो गई है। सॉरी फ्रेंड्स, मैं इसमें चने की दाल डालना भूल गई थी, तो मैं इसमें दोबारा से रोस्टेड की हुई चने दाल डाल रही हूँ और इसे हम दोबारा से ब्लेंड कर लेंगे। आप लोग इसे एक बार में साथ में ही डाल के ब्लेंड करिएगा। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। ये मैंने हींग ली है, वन फोर टेबल स्पून जीरा लिया है, वन टेबल स्पून सरसों के दाने लिए हैं, कुछ कड़ी पत्ते लिए हैं और तीन से चार लाल मिर्च ली है। एक पैन में मैंने टू टेबल स्पून ऑयल डाला है। ऑयल गर्म हो रहा है। ऑयल गर्म हो चुका है और अब हम इसमें लगाएंगे तड़का। तो सबसे पहले हमने हींग डाली है, इसमें डालेंगे जीरा। गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे। सरसों डाल देंगे, कड़ी पत्ते और लाल मिर्च को भी डाल देंगे और इसे हमें हल्का सा रोस्ट करना है। अब हम इसको चटनी में डाल देंगे, इसे मिक्स कर देंगे और बस चटनी बनके रेडी हो चुकी है।
हमारी पीनट्स coconut chutney बनके रेडी है और आप लोग इसे पराठे के साथ, डोसा के साथ, इडली के साथ, Khandvi के साथ सर्व कीजिए और अपने अपने घरों पर इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और सभी को खिलाइए। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।